आपने सुना ही होगा करतारपुर साहिब के बारे में। करतारपुर साहिब कैसे जाए जाएं हम, इसके बारे में आज अपन अध्ययन करेंगे और उसके बारे में मैं आपको समझाता हूँ। वेलकम टू Kartarpur corridor क्या है? Kartarpur corridor जो है, Kartarpur corridor का उद्घाटन 9 नवंबर उन्नीस 2019 को किया गया था। गुरु नानक देव जी के 550वें प्रकाश पर्व पर इस कॉरिडोर को करतारपुर साहिब के दर्शन के लिए खोला गया। ये जो है हमारा बाघा बॉर्डर है जिस पर वेलकम टू लिखा हुआ है। गुरु नानक देव की जन्मभूमि के बारे में बताया गया है। मार्च 2020 से Kartarpur corridor बंद था। पाकिस्तान के National Command and Operation Centre NCOC ने 22 सितंबर को सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव की पुण्यतिथि के कारण करतारपुर मंदिर खोलने का फैसला किया गया। 22 मई से 12 अगस्त तक डेल्टा संस्करण के प्रसार के कारण पाकिस्तान ने भारत को कैटेगरी सी के तहत रखा और भारत से पाकिस्तान के लिए आवश्यक मूवमेंट को छूट के माध्यम में अनुमति दी गई। Kartarpur corridor जाने के लिए बाघा बॉर्डर से केवल पूरी तरह से टीका लगाकर ही व्यक्ति को प्रवेश दिया जाएगा, पाकिस्तान में प्रवेश की अनुमति दी जाएगी। करतारपुर साहिब का कॉरिडोर जाने का रास्ता जो बताया गया है, National Highway Authority of India. ये सारे Kartarpur corridor के मंदिर, Kartarpur corridor का गुरु दरबार साहिब सिख पथ एवं फ्लैग लगा हुआ है इंडिया का जो है गुरुद्वारा गुरुद्वारा के ऊपर। और ये जाने का रास्ता जो बताया गया है नेशनल हाईवे से लिंक करता हुआ न्यू रास्ता बनाया गया है नेशनल हाईवे अथॉरिटी के द्वारा। ये गुरु करतारपुर का मंदिर जो है सिख दरबार साहिबा के नानक साहब के रूप में वर्क जारी है, चल रहा है। ये होटलिंग एंड कमर्शियल एरिया भी इसके अंदर जोड़ा हुआ है, जो एकोमोडेशन ब्लॉक भी जुड़ी हुई है और बीच में हमारा गुरुद्वारा नानक साहब का जन्म स्थली एवं निर्माण स्थली प्राप्त है। साथ ही पाकिस्तान की यात्रा करने से पहले एक negative R T P C R का टेस्ट जो अधिकतम बहत्तर घंटे पुराना आवश्यक है। पाकिस्तान पहुंचने पर फिर टेस्ट किया जाएगा, आर ए टी का आयोजन किया जाएगा। अगर कोई व्यक्ति वहां पॉजिटिव पाया जाता है तो उसे भारत वापस रिटर्न कर दिया जाएगा। ये हमारे कॉरिडोर के जो है चित्र बनाए गए हैं, चित्र है सिख गुरुद्वारा का चित्र है। सुंदर दृश्य हमारे सामने प्रदर्शित कर रहा है। ये हमारी सीमांकन जो लाइनिंग की गई तारों के माध्यम से बॉर्डर बॉर्डर बागा पर वर्किंग का कार्य चल रहा है।
ये बाघा बॉर्डर पर पाकिस्तान के जो जवान हैं वो हमारे हिंदुस्तान के जाने वाले लोगों के लिए किस प्रकार से स्वागत और अभिनंदन करते हैं। ये गुरु नानक दरबार साहिब करतारपुर जो पाकिस्तान में स्थित है और बाबा सिद्ध साहिब का भी डेरा बाबा से लिंक किया हुआ, ये दोनों हमारे इस बॉर्डर की बॉर्डर के ऊपर स्थित है। रावी नदी जो पाकिस्तान से निकलकर हिंदुस्तान के एरिया में आती है और मिस हो जाती है। करतारपुर साहिब सिखों का पवित्र तीर्थ स्थल माना गया है। गुरु नानक देव जी का निवास स्थान भी रहा है। यहीं उन्होंने अपनी अंतिम साँसें ली। यह स्थान पाकिस्तान में भारत की सीमा से लगभग तीन से चार किलोमीटर दूरी पर स्थित है। श्रद्धालु भारत में दूरबीन की मदद से भी इसके दर्शन कर सकते हैं। दोनों सरकारों की सहमति से करतारपुर साहिब कॉरिडोर बनाया गया है। करतारपुर साहिब सिखों का पवित्र तीर्थ स्थल है। जो करतारपुर साहिब क्या है, पवित्र तीर्थ स्थल बनाया गया है। ये सिखों में प्रथम गुरु हमारे नानक देव का निवास स्थान था। यहीं पर उनका निधन हुआ था। बाद में उनकी याद में यहाँ एक बहुत सुंदर गुरुद्वारा बना दिया गया है। इतिहास के अनुसार 1522 में सिख धर्म के संस्थापक रहे गुरु नानक करतारपुर आए थे और उन्होंने अपनी ज़िंदगी के आखिरी साल सत्रह अठारह साल यही गुजारे। 22 सितंबर पंद्रह को इसी गुरुद्वारा में गुरु नानक ने आखिरी सांसें ली और इस गुरुद्वारे को काफ़ी मान्यता भी प्राप्त है। करतारपुर साहिब कहाँ स्थित है? लोकेशन कहाँ है? करतारपुर साहिब पाकिस्तान के नारोवाला ज़िले में स्थित है। यहाँ भारत के पंजाब से गुरदासपुर ज़िले के डेरा बाबा नानक से तीन से चार किलोमीटर दूरी पर स्थित है। करीब लाहौर से 120 किलोमीटर की दूरी जो नक्शे के द्वारा भी आपको बताई गई है। ये कॉरिडोर जो चार किलोमीटर अप्रोक्सीमेट लंबा बना हुआ है और ये दर्शन बाबा साहिब के दरबार से स्थित है। कुल दूरी उसकी छः किलोमीटर मानी गई है, बॉर्डर से स्थित है। हमारा जो नेशनल हाईवे अमृतसर से लगाकर डेरा बाबा तक जाता है, वो उसको लिंक करता हुआ वहाँ करतारपुर को अंतिम बाघा बॉर्डर की तरफ से हिंदुस्तान के लोग जाते हैं। भारत में पंजाब के डेरा बाबा नामक से अंतर्राष्ट्रीय सीमा तक कॉरिडोर का निर्माण किया गया है और वही पाकिस्तान की सीमा से नारोवाला ज़िले में गुरुद्वारे तक कॉरिडोर का निर्माण हुआ है। इसी को करतारपुर साहिब कॉरिडोर कहा गया है, जो पिछले मानचित्र में आपको बताया गया है नेशनल हाईवे से। आखिर क्यों खास है ये करतारपुर साहिब कॉरिडोर? क्योंकि करतारपुर साहिब का सबसे पहला गुरुद्वारा है सिखों का, और जिसकी नींव गुरु नानक देव ने रखी और यहीं पर अपने जीवन के अंतिम साल बिताए। हालांकि बाद में रावी नदी में बाढ़ आने के कारण ये गुरुद्वारा बह गया था। इसके बाद वर्तमान में पुनः इस गुरुद्वारे का महाराजा रणजीत सिंह ने इसका निर्माण करवाया।
भारत के श्रद्धालु अभी तक कैसे दर्शन करते आए हैं? जब ये बंद था बाघा बॉर्डर और दर्शन नहीं होते थे, तो यहाँ एक विशेष प्रकार का टेलीस्कोप लगाया गया है, जिससे सीधे गुरुद्वारे के सुंदर दर्शन भारतीय लोग कर सकते हैं। भारत और पाकिस्तान के बंटवारे के समय ये गुरुद्वारा पाकिस्तान में चला गया था, इसलिए भारत के नागरिकों को करतारपुर साहिब के दर्शन करने के लिए वीज़ा की ज़रूरत वीज़ा की ज़रूरत होती है। जो लोग पाकिस्तान नहीं जा पाते हैं वो भारतीय सीमा में डेरा बाबा नानक स्थित गुरुद्वारा साहिब बाबा के सिद्ध सेन रंधावा में दूरबीन लगी हुई है बहुत बड़ी, और उस दूरबीन से ही मदद से दर्शन कर सकते हैं। ये गुरुद्वारा भारत की तरफ से सीमा से साफ नज़र आता है। भारत पाकिस्तान में सरकार इस बात का ध्यान रखती है कि इस गुरुद्वारे के आसपास किसी भी प्रकार की घास अधिकतम न उग जाए, जमा न हो, इसके पास कटाई छटाई करवाती रहती है ताकि भारत से इसको अच्छे से लोग अपनी सीमा से भी देख सकते हैं और श्रद्धालुओं को किसी प्रकार की तकलीफ नहीं हो। क्या आप जानते हैं कि भारत और पाकिस्तान की सीमा के करीब में सिखों का और भी धार्मिक स्थान है, जैसे डेरा साहब लाहौर में, पंजा साहब, ननकाना साहब उन गाँव में। अब देखते हैं कि इस कॉरिडोर को क्यों खोला गया। इस कॉरिडोर को खोलने का प्रमुख कारण है सिख समुदाय के लोग आसानी से भारत से पाकिस्तान जाकर दर्शन कर सकें, जो सालों इंतजार के बाद खोला गया था। 550वां प्रकाश पर्व सिखों का मनाया गया, उसके उपलक्ष्य में Kartarpur corridor को भारत और पाकिस्तान की दोनों सरकारों की सहमति से खोला गया। नवंबर 18 में 2018 में इसका शिलान्यास कर दिया गया था। ये कॉरिडोर कहाँ बनाया गया है? ये पाकिस्तान में है और बाघा बॉर्डर से भारत जाते हुए हाई हमारा जो बॉर्डर है उसके बिल्कुल तीन चार किलोमीटर अंदर ही लगभग है, चार किलोमीटर लगभग है। इस कॉरिडोर का डेरा बाबा नामक जो गुरदासपुर में स्थित है, वहाँ से लेकर अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर तक बनाया गया है। ये बिल्कुल एक बहुत बड़ा धार्मिक स्थल जैसा है। कॉरिडोर लगभग तीन से चार किलोमीटर, जो पिछले हमने चित्र में भी बताया आपको, इसको दोनों दर्शनों को सरकारों ने फंड दिया है। कॉरिडोर बनने से भारत और पाकिस्तान को क्या फ़ायदा मिला दोनों सरकारों को? Kartarpur corridor बनने से तीर्थयात्री बिना वीज़ा गुरुद्वारे के दर्शन करने के लिए भी जा सकते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। इसके बनने से भारत और पाकिस्तान के संबंध में सुधार, शांति की पहल होगी। ऐसा पहली बार होगा जब बिना रोक टोक के लोग बॉर्डर पार प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही पाकिस्तान और पंजाब में टूरिज्म का सैलानियों को बढ़ावा मिलेगा, पर्यटन स्थल बनता जाएगा। कहा जा रहा है कि यात्रियों के आने जाने से यहाँ आसपास की प्रॉपर्टी की कीमतों में भी इजाफा हो रहा है। उन्नीस सौ निन्यानवे में तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने भी जब लाहौर बस की यात्रा की, तब पहली बार करतारपुर साहिब कॉरिडोर को बनाने का प्रस्ताव दिया गया था।
पीएम नरेंद्र भाई मोदी ने भी ये प्रस्ताव को आगे के लिए स्वीकार कर लिया गया है। यात्रा की थी। पीएम नरेंद्र मोदी ने भी इसकी यात्रा की थी पूर्व में। करतारपुर साहिब गुरुद्वारे के बारे में रोचक तथ्य जो हमारे इतिहास के बताते हैं। इतिहास के अनुसार गुरु नानक देव जी ने करतारपुर में सिख धर्म की स्थापना की, यहीं उनका पूरा परिवार बस गया था। रावी नदी पर उन्होंने एक नगर बसाया था। पहली बार यही पर खेती कर नाम जपो, किरत करो, वंड छको, नाम जपो, मेहनत करो और बांट कर खाओ का उपदेश गुरु नानक देव ने दिया था। यहीं पे गुरु नानक देव की समाधि भी पंद्रह में ली थी, जो बाहर की तरफ बनी हुई है। उसका भी विस्तृत वर्णन हमारा आगे आएगा। इसी गुरुद्वारे में सबसे पहले लंगर की शुरुआत भी की गई थी। या जो भी आता है गुरु नानक साहब उनको बिना खाए जाने नहीं देते हैं, भोजन अनिवार्य है। करतारपुर में गुरुद्वारे में नानक देव की समाधि, कब्र दोनों मौजूद है। जो समाधि गुरुद्वारे के अंदर बनाई गई है और कब्र बाहर की तरफ बनाई हुई है, दोनों के दर्शन पर्यटन करने आते हैं। तो ऐसा कहा जाता है कि करतारपुर साहिब कॉरिडोर के बनने से भारत और पाकिस्तान के संबंधों में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सुधार होगा। सिख श्रद्धालुओं को गुरुद्वारे के दर्शन करने का अवसर मिलेगा। यही संत गुरु नानक देव जी के अध्ययन के बारे में हमारा ये चित्र बताया गया है। नानक ने किस तरह से जन्म पंद्रह अप्रैल चौदह सौ उनसत्तर राय भोई तलवंडी, वर्तमान ननका, ननकाना साहब, पंजाब, पाकिस्तान में स्थित है, जहां उनका जन्म हुआ। मृत्यु 22 सितंबर पंद्रह सौ उनचालीस करतारपुर समाधि स्थल जो बनाया गया है कॉरिडोर के रूप में करतारपुर। व्यवसाय उनका यही था, सिख धर्म के बहुत बड़े संस्थापक रहे हैं और पूर्वाधिकारी गुरु अंगदेव उनके साथ थे। गुरु नानक जी के पिता का नाम कल्याण चंद या मेहता का और माता जी का नाम तृपता था। गुरु नानक जी का विवाह बटाला निवासी मूलराज की पुत्री सुलक्षणी से वर्ष चौदह सौ सत्तासी में हुआ। उनके दो पुत्र थे, एक का नाम श्रीचंद, दूसरे का नाम लक्ष्मीदास था। गुरु नानक जी ने करतारपुर नगर की स्थापना की और वहाँ एक धर्मशाला बनवाई थी, जिसे आज करतारपुर साहिब गुरुद्वारा के नाम से प्रसिद्ध हो गया है। सिख धर्म का धार्मिक चिन्ह खंडा होता है और ये सिखों का फौजी निशान भी है। गुरु नानक सिख धर्म के संस्थापक रहे हैं और पहले गुरु भी थे और उन्होंने शिक्षाओं की नींव रखी जिस पर सिख धर्म का गठन हुआ है। अपनी शिक्षाओं को फैलाने के लिए दक्षिणी एशिया और मध्य पूर्व की यात्रा नानक देव ने की। उन शिक्षाओं को नौ नौ सौ चौहत्तर भजनों के रूप में भी अमर कर दिया गया है, जिसे गुरु ग्रंथ साहब का नाम दिया गया है और ये धार्मिक ग्रंथ के नाम से भी सिखों का जाना जाता है।
ग्रेट होली बुक के नाम से भी इसको प्रसिद्ध किया गया है। Thank you very much for your video so much.